Hello friends, welcome back to my channel. My name is ankur mendiratta. Mission Raniganj, mission raniganj खिलाड़ी कुमार की फिल्म का ट्रेलर आया है। इससे पहले टीजर आया था। देखो टीजर में कोई कमी नहीं थी, एकदम दमदार था। अब ट्रेलर कैसा है वो बताने वाला हूं। एक बहुत बड़ा रिस्क जुड़ा है इस फिल्म के साथ, उससे उस पर आऊं। सबसे पहले बात करेंगे ट्रेलर की। देखो ट्रेलर की जो सबसे बढ़िया और जबरदस्त चीज लगी वो इसका रन टाइम एकदम परफेक्टली उसको एग्जीक्यूट किया गया है। इतने से रन टाइम में, इतने रन टाइम में आप इतनी चीजें दिखा देंगे, ये नहीं सोचा था, टोटली अनएक्सपेक्टेड। अगर बात करूं इस फिल्म के ट्रेलर जो देखने से लग रहा है, देखो ये जो है ना रेस्क्यू मिशन के ऊपर होने वाली है फिल्म। akshay kumar इसमें लीड कैरेक्टर में होने वाले हैं और सरदार जी के रोल में होने वाले, एक ब्रेव कैरेक्टर लग रहा है, एक बहादुर कैरेक्टर लग रहा है। और वैसे भी सरदार जो होते हैं ना, सिख जो होते हैं वो बहुत ही बहादुर होते हैं और akshay kumar उस ब्रेवरी को उस स्क्रीन के ऊपर प्रेजेंट करने में कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं, बहुत जबरदस्त लग रहे हैं। बात करूं ट्रेलर की, देखो ये जो है ना एक टेक्निकली टेक्निकली बहुत स्ट्रांग लग रही है फिल्म। किस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोल रहा हूं, इसका बीजीएम देखो। अब बीजीएम जो ऐसे टिक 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 एक एक सेकंड जिस हिसाब से बीजीएम को डिजाइन किया गया है ना, वो आपको बता रहा है जब किसी की जान पर बन पड़ती है, जब किसी की जान खतरे में होती है ना, तो उसके लिए एक एक सेकंड उसको मौत के नजदीक लेकर जा रहा होता है। तो यहां पर जो बैकग्राउंड स्कोर है, जिसने भी कंपोज किया है उसने यह दिखाने की कोशिश की है कि भाई ये वक्त अगर हाथ से निकल गया तो उन लोगों की जान चली जाएगी। कलर टोन, कलर ग्राफिक्स और साथ साथ जो साउंड डिजाइन है उसके ऊपर बहुत जबरदस्त काम किया गया है। अब देखो फिल्म तो ऑब्वियस सी बात है ये स्टूडियो के अंदर शूट हुई है, पर जो इसका मेक, मेकर, जो इसकी टीम है, पोस्ट प्रोडक्शन टीम जो है, खासकर डायरेक्टर जो है, उन्होंने इन चीजों का ध्यान रखा है। वो लोग कहां फंसे हुए हैं, सुरंग में फंसे हुए हैं, जहां पानी भर गया है। अब अगर आप सुरंग में जाएंगे, आवाज लगाएंगे मैं जिंदा हूं, तो क्या होता है, आवाज फैलती है, गूंजती है। और वही डायरेक्टर ने हमें दिखाने की कोशिश की है। शूटिंग स्टूडियो में हुई है, पर पोस्ट प्रोडक्शन में जो ये चीजें जब गई एडिटिंग टेबल के ऊपर, तो ये सब चीजें रंग ला रही हैं, ये सब चीजें इसको एक इंटरेस्टिंग फैक्टर बना रही हैं। बहुत जबरदस्त मैं बोलूंगा ट्रेलर काटा है, जो देखकर मजा आ जाता है। बहुत कम देखने को मिलता है जब इतने सारे प्लस पॉइंट किसी ट्रेलर के अंदर होते हैं और कहानी शानदार लग रही है, टेंशन का माहौल बिल्ड करेगी कि कौन बचेगा कौन मरेगा, और घर वालों के साथ साथ बैक स्टोरी जो चलने वाली है वो सच में कैसे कहना पड़ेगा कि गूज बम लेकर आने वाली है थिएटर्स के अंदर। अब स्टार कास्ट देखो, इतनी बड़ी स्टार कास्ट है, किसी क्रिकेट टीम की नहीं होती। akshay kumar, परिणीति चोपड़ा, कुमुद मिश्रा, राजेश शर्मा, अनंत महादेवन, भाई जब लंकेश भारद्वाज, वरुण बडोला और भी बहुत बड़े बड़े कलाकार हैं। दिव्येंदु भट्टाचार्य बंगाल के सबसे जबरदस्त कलाकार हैं और बॉलीवुड में झंडे गाड़ रहे हैं। अब इतने सारे बढ़िया बढ़िया कलाकारों की फौज होगी तो कोई आम फिल्म नहीं हो सकती, बहुत जबरदस्त। और अब मुझे वेट है akshay kumar का इस फिल्म में। akshay kumar सही में इस फिल्म से एक दमदार कमबैक करने वाले हैं। वैसे तो ओएमजी 2 में कर चुके हैं, पर यह फिल्म उनके लिए बहुत बड़ी होने वाली है। अब एक ही चीज का रिस्क है जो मैंने शुरुआत में बोला था, क्या ऐसी फिल्म को रेस्क्यू मिशन के ऊपर जो है लोग थिएटर में देखने जाएंगे या नहीं जाएंगे, कहीं ओटीटी का वेट ना करें, क्योंकि अगर वो ऐसा करते हैं तो वो सबसे बड़ी गलती करने वाले हैं। मुझे ट्रेलर बहुत शानदार लगा, मैं ट्रेलर को रेटिंग देना चाहूंगा पांच में से साढ़े तीन स्टार। मजा आ गया देखकर। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं। बाकी वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.